नमस्कार, मैं हरबंस नागो के जम्मू कश्मीर में सरकार तो कहती है यहाँ बहुत कुछ सामान्य है, मगर हकीकत कुछ और है। धारा 370 हटने के बाद देश में निश्चित तौर पर एक विधान एक संविधान कश्मीर से कन्याकुमारी तक लग गया, मगर जम्मू कश्मीर और लद्दाख के हालत कोई अच्छे नहीं हैं। जम्मू कश्मीर लद्दाख जो पहले एक हुआ करता था, दो हिस्सों में बट गया, दो केंद्र शासित प्रदेश बन गए, एक लद्दाख और एक जम्मू कश्मीर। मगर दोनों ही जगहों पर अभी भी दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं। ये लगातार आक्रोश की ज्वाला धधक रही है और अब सबसे ज़्यादा जो आक्रोश की ज्वाला धधक रही है वो है बर्फीली रेगिस्तान लेह लद्दाख करगिल में। वहाँ बहुत ज़्यादा इस समय आक्रोश है। लद्दाख और करगिल में हमेशा ही हिंदी के तीन और छः यानी कि छत्तीस का अंक जो आपस में मिलता नहीं, वो आंकड़ा लद्दाख और करगिल के बीच रहा है। जग जाहिर है लद्दाख जो है वो बाहुल है बुद्धिस्ट का और करगिल है शिया का, मगर दोनों ही एकजुट होकर आज उन्होंने आक्रोश की ज्वाला को और धधका दिया है। लद्दाख में आज एक दिवसीय बंद करके, और ये बंद पूरी तरह से सफल हुआ है। ना कोई यातायात कहीं दिखा और ना ही कोई कार्यालय खुला और सबको सब बंद रहा। और लद्दाख और करगिल की एकजुटता बहुत कुछ कह गई है। लद्दाख में अपेक्स बॉडी और करगिल की डेमोक्रेटिक अलायंस दोनों ने मिलकर जमीन के मामलों पर नौकरियों के अधिकार सुरक्षित करने के लिए मांग करते हुए एक दिवसीय ये आज का जबरदस्त जो प्रजातांत्रिक ढंग से आंदोलन किया वो सफल हुआ है। मगर उन्होंने ये भी कह दिया है कि सरकार ने अगर हमारी पूरी मांगे नहीं मानी तो कुछ दिनों के बाद ये आंदोलन जो है ये अनलिमिटेड होगा और शांति से आंदोलन कहीं किसी और भी रुक जा सकता है। हालांकि ये बात देखते हुए गृह मंत्रालय ने बाईस हजार युवकों को कश्मीर में नौकरी देने का ऐलान किया था, मगर करगिल और लद्दाख निवासी वहां के नेता इस बात को मान नहीं रही हैं। छिरिंग दोरजे जिन्होंने बंद का ऐलान किया था वो कहते हैं बेहतर लद्दाख और करगिल के भविष्य के लिए किया गया है। वो कहते हैं संविधान के छठवें शेड्यूल में लद्दाख और करगिल को विशिष्ट पहचान दी जाए और वहां पर दो लोकसभा की सीट दी जाए। आपको तो पता ही है जम्मू कश्मीर लद्दाख एक था, तो एक सीट लद्दाख में थी, तीन कश्मीर में थी और दो जम्मू डिवीज़न में थी।
इधर ऐसे समय में जब लद्दाख और करगिल ने इतना ज़बरदस्त आक्रोश व्यक्त किया है, तो विपक्ष जो हमेशा कुछ ना कुछ तलाशता रहता है सरकार की गलतियों का, और सरकार से गलतियां तो कई जम्मू कश्मीर में हुई है, इसी का राजनीतिक लाभ इस लद्दाख बर्फीले रेगिस्तान में लेना शुरू किया है। और एक प्रतिनिधि मंडल जिसमें वहाँ के कॉरपोरेटर जो हैं, जिनका नाम सेरिंग नामग्याल है, वहाँ के काउंसलर हैं, वो राहुल गांधी से मिले हैं। राहुल गांधी और कांग्रेस ने पूरा समर्थन करगिल लद्दाख को देना शुरू किया है। जहां एक तरफ से लद्दाख की ये बात है, वो दो लोकसभा की सीटें मिल रहे हैं, और इधर लगातार अब डीलिमिटेशन कमेटी कमीशन की बात की जा रही है, उसके लिए मीटिंग होने जा रही है और जम्मू कश्मीर में जो पांच सांसद हैं उनको बुलाया जाएगा। मगर नेशनल कॉन्फ्रेंस के तीन सांसद तीनों ही कश्मीर घाटी से हैं, दो जम्मू से भाजपा के सांसद हैं, तीनों जो नेशनल कॉन्फ्रेंस के हैं और अनंतनाग से जो न्यायमूर्ति सेवानिवृत्त मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, उन्होंने कहा हम सोचेंगे कि जाना है कि नहीं जाना है। मगर वो कहते हैं हमें पहले ड्राफ्ट जो हमने दिया था, कुछ बातें डीलिमिटेशन कमीशन से पूछी थी, वो हमें बताई नहीं। हालांकि बहुत सी अफवाहें आ रही हैं और ख़ास करके भाजपा समर्थकों की तरफ से या भाजपा लाइन से आ रही है कि अब यहाँ पर सीटें जो हैं वो सात बढ़ेंगी। आपको बताते चलें, लद्दाख अलग होने से लद्दाख और कारगिल की कुल मिला के चार विधानसभा की सीटें थी। पहले 111 सीटें थी जिसमें 24 गुलाम कश्मीर की होती थी। खैर उसमें तो कभी चुनाव होता नहीं था, मगर विधानसभा में उनकी जगह खाली रखी जाती थी और उसमें 46 कश्मीर घाटी की थी, सैंतीस जम्मू की थी। अब 114 सीटें हैं, उसमें 24 फिर गुलाम कश्मीर की माइनस करेंगे तो 90 होंगी, सात सीटें बड़ी है, संभवतः चार और तीन की रेशो होगी जम्मू और कश्मीर के अंदर। मगर डिलिमिटेशन कमीशन की रिपोर्ट तो चल रही है, मगर 2002 में जब यहाँ पर नेशनल कॉन्फ्रेंस का शासन था तब वहाँ पर एक बिल पारित किया गया था डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला के द्वारा कि 2026 तक परिसीमन रिपोर्ट लागू नहीं होगी। यानी कि उनका ये कहना है कि इस समय जो परिसीमन रिपोर्ट बन रही है वो गैर कानूनी है। जब ये बिल पारित two third majority doctor Farooq Abdullah की थी, वो Jammu Kashmir representation act 42 oblique three act 1957 और जम्मू कश्मीर संविधान की सेक्शन बयालीस तीन और इसके बदलाव की जो बात की गई थी और 2026 तक कोई भी जनसंख्या कि सही आंकड़े जब तक सामने नहीं आएंगे 2026 तक, तब तक डीलिमिटेशन की रिपोर्ट नहीं लागू होगी। और रुकावट यहाँ पर यही है कि डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, हालांकि सुप्रीम कोर्ट में भी एक याचिका दायर की गई थी मगर वो खारिज कर दी गई। और ऐसे में अब राजनीतिक लुभावने नारे जो हैं भारतीय जनता पार्टी से भी लग रहे हैं कि हम कश्मीरी हिंदुओं को, अनुसूचित जनजातियों को और गुलाम कश्मीर से आए हुए प्रतिनिधियों को एक फ्लोटिंग विधानसभा बनाएंगे। एक ये एक राजनीतिक लॉलीपॉप कहा जा सकता है, क्योंकि फ्लोटिंग अगर आप असेंबली बनाते हैं तो गुलाम कश्मीर से जो आए हैं, पुंछ में भी हैं, जम्मू के अलग-अलग क्षेत्रों में है, how it is a possible कि फ्लोटिंग एक कॉन्स्टिट्यूंसी बना लेंगे। जहां तक बात कश्मीरी हिंदुओं की लेकर है कि उनको आप रिजर्वेशन में रख रहे हैं, तो क्या कश्मीरी पंडित जो देश के सर्वोच्च माने जाते हैं उनको आप रिजर्वेशन देंगे तो सिख भी रिजर्वेशन मांगेंगे। पहले ही गुज्जर, बकरवाल और ख़ास करके पहाड़ी समुदाय को देने की आप बात की गई है। ये एक राजनीतिक उलझन है जो सुलझती मकड़ी जाल की तरह आसान नज़र नहीं आती है। सारे संकेत दे रहे हैं और स्वयं आप प्रत्यक्ष गवाह हैं इस JLK MEDIA के अग्निबाण के। पहले ही कुछ कार्यक्रम में मैंने साफ कहा है कि अभी चुनाव की दिल्ली बहुत दूर है, जल्दी चुनाव नहीं है, मगर ऐसे में जम्मू में आक्रोश, कश्मीर में आक्रोश और लद्दाख में आक्रोश और आतंकवाद की तूती अभी भी जमकर कश्मीर में बोल रही है। बयान हम रोज देते हैं, निस्संदेह सुरक्षा बलों ने कई आतंकवादियों को मार गिराने का काम जारी रखा हुआ है, मगर आज की फिगर भी देखें, कल की भी देखें, लगातार आतंकवाद बढ़ रहा है। और इधर बर्फीले रेगिस्तान में जो राजनीतिक बात कही गई है और कारगिल और लद्दाख इकट्ठे होने से थिंग्स are not good. इसमें बहुत कुछ सरकार को सोचना पड़ेगा। प्रजातंत्र के चौथे प्रहरी का दायित्व और मेरे अपने अनुभव के आधार पर ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर को पुनः यथार्थ करते हुए इस कार्यक्रम को यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।
For more updates, do subscribe our YouTube channel and don't forget to hit the bell notification icon. And if you are watching this video on Facebook, do follow our Facebook page.